हेलो फ्रेंड्स, आप सभी के स्वागत है Pragati in Life में। दोस्तों मैं हूं अक्षय। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे transformer से रिलेटेड थ्योरी, जो कि डेली प्रैक्टिस सेट अपलोड किया जा रहा है, जो कि अल्टरनेटर का किया गया है, मोटर का किया गया है और ये जो है transformer का, और रेलवे से जुड़ी सारी जानकारी इस चैनल पर दिया जाता है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है, डेली वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं transformer से, जो कि इसका थ्योरी स्टार्ट करते हैं। transformer क्या है? transformer एक स्थैतिक एसी मशीन है जो एसी पावर को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में बिना फ्रीक्वेंसी परिवर्तित किए स्थानांतरित करती है। देखिए transformer क्या है ना, transformer पहले क्या करता है, ये जो कि एक स्थैतिक माने स्थिर डिवाइस है, स्थिर डिवाइस एसी मशीन है जो कि ए, ए, एसी को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में परिवर्तित करता है, लेकिन फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होता है। फ्रीक्वेंसी कितना होता है भारत का? 50 हर्ट्ज होता है। बिना फ्रीक्वेंसी को परिवर्तित किए स्थानांतरित करता है। नीचे एक transformer विद्युत ऊर्जा को समान अधिक अथवा कम वोल्टेज को रूपांतरण करता है। transformer क्या करता है? वोल्टेज को कम या ज़्यादा करता है। क्या करता है? वोल्टेज को कम या ज़्यादा करता है। नीचे है कि वोल्टता स्तर जिस पर शक्ति जनित की जाती है रूपांतरित रूप में 11 किलो वोल्ट से 22 किलो वोल्ट के परास में होते हैं। नीचे एक transformer में कोई विद्युत शक्ति जिसमें किसी भी उभयनिष्ठ क्रूड पर दो या अधिक बहुत फेरे फेरों वाली कुंडली लिपित होती है। transformer भार के शक्ति गुणांक पर निर्भर करता है। माने transformer किस शक्ति गुणांक पर निर्भर करता है? तो भार के शक्ति गुणांक पर निर्भर करता है। transformer की आउटपुट फ्रीक्वेंसी बराबर इनपुट फ्रीक्वेंसी होती है, क्योंकि इसका फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज नहीं होता है। दोस्तों इनपुट फ्रीक्वेंसी बराबर आउटपुट फ्रीक्वेंसी होता है। नेक्स्ट है कि मर्ज प्राइस सुरक्षा का प्रयोग transformer, जनरेटर आदि में करता है। नीचे है कि transformer एसी धारा पर ही कार्य करता है। transformer क्या करता है? जो एसी करंट होता है ना, उसी पर कार्य करता है। प्रेरणा मोटर को एक घूर्णी transformer कहा जाता है। जो कि इंडक्शन मोटर होता है ना, उसको एक घूर्णी transformer कहा जाता है। इंडक्शन मोटर को क्या कहा जाता है? घूर्णी transformer. एक transformer वोल्टेज तथा धारा का रूपांतरण करता है। transformer क्या करता है? वोल्टेज तथा धारा का रूपांतरण करता है। अगला है transformer का कार्य सिद्धांत। देखिए transformer का वर्किंग प्रिंसिपल। देखिए transformer जो है ना, अनुनय प्रेरणा या फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन सिद्धांत पर कार्य करता है। तो बस आप लोग याद करते transformer जो है ना, कहते कि अनुनय प्रेरणा म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस पर सिद्धांत करता है? म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। transformer एक स्थैतिक डिवाइस है। transformer का डीसी पर कार्य न करने का कारण क्या है?
transformer में वाइंडिंग होने के कारण लोड एक्सेस होता है, किंतु डीसी के लिए फ्रीक्वेंसी एफ होता है। देखिए अगर डीसी का फ्रीक्वेंसी कितना होता है, जीरो होता है, और एसी का फ्रीक्वेंसी कितना होता है, पचास हर्ट्स होता है। ये तो हो गया डीसी का फ्रीक्वेंसी कितना, जीरो हर्ट्स, एसी का पचास हर्ट्ज। तो इसके कारण जो है ना डीसी पर transformer कार्य नहीं करता है। तो इस कंडीशन में प्राथमिक कुंडल के सम्मुख लगी डीसी धारा प्रदाय का समान केवल कुंडलन का प्रतिरोध करता है। चूँकि कुंडलन का प्रतिरोध कम होता है, जिसके कारण प्राथमिक कुंडल में अधिक धारा प्रवाहित होता है और कुंडलन जल जाएगी, इसलिए परिणामित डीसी पर कार्य नहीं करता है, जो कि उसका कुंडल वाइंडिंग जल जाएगी, इसी के कारण दोस्तों ये जो है ना डीसी पर कार्य नहीं करता है। अगला देख लेते हैं कि transformer की रेटिंग, माने transformer की रेटिंग क्या है। transformer की रेटिंग दोस्तों वी यानी वोल्ट एम्पियर या केवी किलो वोल्ट एम्पियर में होते हैं transformer की रेटिंग। दूसरा है transformer का मूल्यांकन किलोवाट के बजाय केवीए में किया जाता है, क्योंकि कुल transformer हानि लोड के शक्ति गुणांक पर निर्भर करती है। देखिए ये जो है ना किलोवाट जो है मोटर का होता है, किलोवाट जो है मोटर का होता है और transformer का केवीए में किया जाता है, क्योंकि इसका जो कुल transformer में हानि लोड के शक्ति गुणांक पर निर्भर करता है, इसलिए किलो वोल्ट एम्पियर पर इसका रेटिंग लिया जाता है। नेक्स्ट है कि किसी transformer में रेटेड आवृत्ति से कम आवृत्ति पर प्रचालित करने पर क्रोड का फ्लक्स घनत्व बढ़ जाएगा। चलिए अगला देख लेते हैं इसका और आगे क्या है। देखिए कि वितरण transformer की रेटिंग 20 किलो वोल्ट एम्पियर तक होती है, यानी जो डिस्ट्रीब्यूशन transformer की रेटिंग क्या होती है, 20 केवीए तक होती है, एवं पावर transformer की रेटिंग 150 मेगा वोल्ट एम्पियर तक होती है। transformer की लोड धारा 8 एम्पियर है, द्वितीय वोल्टता 2 किलो वोल्ट है, तो तथा transformer की केवीए रेटिंग होती है कितनी हो जाएगी, 16 किलो वोल्ट एम्पियर। अब देखते हैं कि transformer का ईवीएम इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स यानी ईएमएफ ये जो है कि समीकरण क्या है। प्राथमिक कुंडली के लिए ईएमएफ समीकरण क्या है, देखिए प्राथमिक कुंडली के लिए ईएमएफ समीकरण four point four four F N phi, ये जो एफ फ्रीक्वेंसी हो गया, एन टर्न्स हो गया, ये जो है फाई हो गया। द्वितीय कुंडली के वाइंडिंग के ईएमएफ समीकरण क्या है, four point four four F N two phi M होता है। ई वन और ई टू प्राथमिक वाइंडिंग का समीकरण और द्वितीय वाइंडिंग का समीकरण। अगला देख लेते हैं कि transformer के ईएमएफ समीकरण में सामयिक फ्लक्स का मान अधिकतम होता है।
जो transformer में ना ईएमएफ के समीकरण में जो फ्लक्स का मान होता है अधिकतम होता है। वोल्टता रूपांतरण अनुपात यानी के ई टू बाटा ई वन बराबर एन टू बाटा एन वन होता है। ये जो है ना ये वोल्टता माने वी हो गया, वी टू बाटा वी वन और एन टू बाटा एन वन बराबर के हो गया। transformer के प्राथमिक और द्वितीय कुंडली और विद्युत धारा के मध्य संबंध क्या है? देखिए वी वन बाटा वी टू, आई वन बाटा आई टू और एन टू बाटा एन वन, तो ये वोल्ट हो गया, ये आई जो है करंट हो गया और ये विद्युत धारा और टर्मों की संख्या। तो वी वन बाटा V two, I one I two बाटा एन टू बाटा एन वन होता है। transformer के समीकरण V one V V one I one बराबर वी टू आई टू ऊर्जा संरक्षण का नियम प्रदर्शन करता है। अगला देख लेते हैं कि transformer की वाइंडिंग। प्राथमिक वाइंडिंग, जिस वाइंडिंग में एसी सप्लाई दी जाती है वह प्राथमिक वाइंडिंग कहलाती है। यह सीई द्वारा तार द्वारा, द्वारा की जाती है। देखिए प्राथमिक वाइंडिंग में ना सप्लाई दिया जाता है और द्वितीय वाइंडिंग में लोड दिया जाता है। नीचे है कि द्वितीय वाइंडिंग, जो वाइंडिंग लोड से जुड़ी हुई होती है यह सेकेंडरी वाइंडिंग कहलाती है। प्राथमिक वाइंडिंग में सप्लाई दिया जाता है, प्राइमरी वाइंडिंग कहलाता है। द्वितीय वाइंडिंग में लोड दिया जाता है, उसको सेकेंडरी वाइंडिंग कहा जाता है। transformer में फ्लक्स द्वितीय वाइंडिंग से जुड़ा होता है। जो transformer का जो फ्लक्स होता है ना, द्वितीय वाइंडिंग से जुड़ा होता है। transformer में भार पर कुल प्राथमिक धारा, चुंबकीय धारा का योग तथा प्राथमिक पक्ष का परिवर्तित भार धारा होता है। अगला है कि यदि transformer पर कोई भार नहीं है तो सेकेंडरी वाइंडिंग में धारा शून्य होगा। देखिए अगर transformer में कोई भार यानी कोई लोड नहीं है तो सेकेंडरी वाइंडिंग में करंट क्या होगा, शून्य होगा। जब उस पर लोड नहीं है तो शून्य होगा। इन दोनों वाइंडिंग के मध्य कोई विद्युत संबंध नहीं होता है। ये जो है ना, इन वाइंडिंग के मध्य कोई विद्युत संबंध नहीं होता है। चलिए अगला है, प्रचालन स्थितियों के तहत विद्युत transformer पर द्वितीय माने सेकेंडरी हमेशा शॉर्ट सर्किट होता है, शॉर्ट सर्किट, क्योंकि यह कोर संतृप्त और वोल्टता प्रणाश को रोकता है। अगला देख लेते हैं कि दो कुंडली वाले transformer में प्राथमिक तथा सेकेंडरी में प्रेरित वोल्टेज समान कला में होती है। जो दो कुंडली वाले होते हैं transformer में, प्राथमिक तथा सेकेंडरी में प्रेरित जो वोल्टेज होता है वो एक समान होता है।
किसी transformer में सेकेंडरी में प्रेरित ईएमएफ टर्म्स तथा प्राइमरी प्रेरित ईएमएफ में ई टू बराबर ई वन होता है। संबंध क्या होता है? सेकेंडरी में प्रेरित ईएमएफ तथा प्राइमरी में प्रेरित ईएमएफ तो ई टू बराबर ई वन होता है। transformer में प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच का रेजिस्टेंस इन्फिनेटिव होता है। इसका रेजिस्टेंस कितना होता है? इन्फिनेटिव, यानी प्राथमिक और सेकेंडरी, प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच जो रेजिस्टेंस होता है ना, इन्फिनेटिव होता है। अगला है कि transformer में प्राथमिक और द्वितीय को वोल्टता के मध्य कलांतर कितना होता है? देखिए थ्री फेज होता है ना, तो थ्री फेज 180 डिग्री के अंतर पर होता है। इसमें घूर्णन ह्रास नहीं होता है, इसमें घूर्णन ह्रास नहीं होता और वोल्टता की आवृत्ति में कोई परिवर्तन नहीं होता है। देखिए आवृत्ति में पहल का नंबर तो कोई परिवर्तन नहीं होता है और घूर्णन ह्रास इसमें हानि नहीं होता है। नीचे देखते हैं कि transformer में transformer के द्वितीय में प्रेरित वोल्टता फ्लक्स से 90 डिग्री अग्रगामी होते हैं। जो द्वितीय में प्रेरित वोल्टता होता है ना, फ्लक्स से 90 डिग्री अग्रगामी होता, पहले होता है। नीचे एक transformer का फेरा अनुपात एन और प्राथमिक प्रतिरोध आर है, तो प्राथमिक का तुल्य प्रतिरोध द्वितीय के अनुरूप आर वन इंटू are into N two का स्क्वायर एन स्क्वायर होता है। शून्य भार पर प्राथमिक कुंडलन मुंडल में प्रवाह होने वाली धारा चुंबकन धारा होती है। क्या होती है? शून्य पर प्राथमिक मुंडन में प्रवाह होने वाली जो धारा होती है चुंबकन धारा होती है। प्राथमिक एवं द्वितीय कुंडल के मध्य दूरी बढ़ाने से निर्गत वोल्टता कम हो जाती है। देखिए अगर जो है ना कि प्राथमिक एवं द्वितीय जो कुंडलन के मध्य अगर दूरी बढ़ाते हैं ना तो उसमें वोल्टता कम हो जाती है। जब एक transformer में द्वितीय कुंडल में ऊर्जा प्राप्त की जाती है तो गति प्रतिरोधक बढ़ती है। नीचे है कि transformer की सेकेंडरी लोड करने पर transformer फ्लक्स स्थिर रहता है। देखिए अगर transformer की सेकेंडरी लोड करने पर अगर लोड करते हैं तो transformer जो फ्लक्स होता है वो स्थिर रहता है। प्राथमिक और द्वितीय परिपथ के परिपथ के बीच एक पारस्परिक युग्म का शून्य सुधार न्यून प्रतिष्ठम चुंबकीय क्रोध कहलाता है। नेक्स्ट है कि प्राथमिक से द्वितीय कुंडली तक transformer द्वारा शक्ति का रूपांतरण निर्भर करता है वाइंडिंग के मध्य चुंबकीय युग्म पर। देखिए जो होता है ना, ये transformer हो गया ये, तो इसमें जो है ना कोई देखिए प्राथमिक कुंडली और द्वितीय कुंडली ट्रांसफर शक्ति रूपांतरण होता है, लेकिन इसमें कोई ए, किसी पर निर्भर वाइंडिंग के मध्य चुंबकीय युग्म पर निर्भर करता है। क्या करता है? उसके मैग्नेटिक फ्लक्स पर निर्भर करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है कि किसी transformer में प्लस थ्री परसेंट की फेज त्रुटि है, प्राइमरी व सेकेंडरी धारा के बीच फेज कोण एक सौ सतहत्तर डिग्री है। प्राइमरी और सेकेंडरी धारा के बीच, अगर धारा के बीच का है कितना डिग्री का कोण है तो एक सौ सत्तर डिग्री। थ्री फेज का कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री का होता है। Transformer में प्राइमरी तथा सेकेंडरी में वोल्टेज पर टर्म सदा एक समान रहती है। वोल्टेज और टर्म क्या होता है, समान रहता है। Transformer की सेकेंडरी वाइंडिंग शॉर्ट सर्किट करने पर प्राइमरी का पावर फैक्टर एक होता है। देखिए अगर उसका सेकेंडरी वाइंडिंग और शॉर्ट सर्किट करने पर प्राइमरी पावर फैक्टर क्या होता है, एक होता है। दोस्तों ये है transformer से रिलेटेड। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।